तो यह है दोस्तों सावमी ज्नीव 4G डॉमफोन सावमी क्वेन F21 प्रोज बॉक्स कॉंटेंट बॉक्स आप देख सकते हैं यहां आपको सिम एजेक्टर टूल के साथ USB-C टाइप चाजिंग कर दिया गया है यहां बताने वाला पॉइंट है दोस्तों कोई चार्जा आपको यहां नहीं दिया गया है साथी साथ दोस्तों यहां आपको एक यूजर गाइड भी देखने को मिल रहा होगा अब चलिए इस फीचर फोन को पावर ओन करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं दोस्तों डूओ क्यों का लोगो आपके सामने आ चुका है बहुत डिसेंट लुकिंग एंड वेल बैट एक फीचर फोन है यह इस फीचर फोन का ग्लॉसिनिस आप स्क्रीन के उपर देख सकते हैं आपको पीछे एक टीप यू केश का सपोर्ट दिया गया है दोस्तों अगर इसको अपिन करें तो यहां दोस्तो आपको रेर कैमरा लुक किस तरह का हैं देखने को देखने को मिलेगा यहां आप जैसे के बेख सकते हैं साइड लुक यह बटम लुक उस्ते के साथ का यह है app drawer दोस्तों आप स्क्रीन के उपर देख सकते हैं, calculator, clock, browser, setting, file manager, फिर gallery, और movie और camera जैसे feature आपको app drawer में दिया गया है, जो के app size में आपको देखने को मिल रहा होगा, अब setting में दोस्तों, network, internet, connective device, app and notification, battery, display, storage, privacy, location जैसे setting दोस्तों आपको यहां देखने को मिल रहा होगा, अंडर language section, English, Hindi जैसे language support के साथ बहुत सारे world language support आपको इस 4G dumb phone या 4G keypad mobile के अंदर दिया गया है, अब दोस्तों यह आप देख सकते हैं, यह touch से और keypad navigation से भी दोस्तों इसको operate किया जा सकता है, और वी कुछ feature details या details दोस्तों आपके screen के उपर हाजिर है, अब अगर बात करें और कुछ details जो के app drawer के उपर आपको दिया गया है दोस्तों, facebook, twitter, instagram, tiktok और whatsapp जैसे app का support इस 4G dumb phone या keypad mobile में आपको मिले वाले हैं, अब यहाँ दोस्तों आप closer look देख सकते हैं, किस तरह का यह दिखता है, उसी के सासा नीचे आपको camera देखने को मिल रहा होगा, जो के 2 megapixel का है, उसी के सासा 2.18 जिसका IPS टाइप डिस्पले आपको दिया गया है, touch से यह किस तरह operate हो रहा है, आप देख पा रहे होंगे, अब दोस्तों यह keypad mobile आपको सिर्फ और सिर्फ दो color option में मिलेगा, Alibaba या Aliexpress जैसे website का सारा लेना पड़ेगा, और भी details दो स्क्रीन के उपर देख सकते हैं